Hi guys, I am Spardha and you are welcome back to my channel the Inside Wonder. So everyone, आज का वीडियो होने वाला है कुछ uh, कुछ स्पेशल, क्योंकि uh, ये मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ एक मेरी uh, बहुत ही अच्छी मेमोरी एंड उसके साथ ही मैं शेयर करूँगी कि इस मेमोरी से जुड़ी हुई वो सारी चीज़ें जो कि अभी एज अ रिज़ल्ट मेरे पास में हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का वीडियो। और जैसा कि आपको थंबनेल से पता चल गया होगा, ये जो वीडियो होने वाला है वो कहीं ना कहीं मेरे पर्सनल लाइफ को रिलेट करता है। मैं आपको बताऊं कि मैं अभी जहां रह रही हूँ एंड मेरे हस्बैंड का जो वर्क प्लेस है वो रामनगरी ayodhya से मात्र एक से डेढ़ घंटे की दूरी पर है, तो बहुत ही नज़दीक है रामनगरी ayodhya। एंड 2019 में, 2018 में मेरी शादी हुई थी और 2019 में करीब करीब I think अगस्त का महीना होगा जब मैं वहाँ गई थी, क्योंकि वो सावन चल रहा था तो ये जुलाई और अगस्त का ही महीना हो सकता है। तो आ, मैंने सोचा था उस टाइम मैं यूट्यूब जो है वो शुरू कर चुकी थी एंड मैंने सोचा था कि मैं आपके साथ ब्लॉग भी शेयर करूँगी, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हुआ ये कि सावन का महीना था, जब भी हम वहाँ पर, मतलब हम लोगों ने <laughs> वहाँ पर जैसे हम रुके एंड सरयू नदी में जब हम लोगों ने स्नान किया, पहला हमारा जो रुकना हुआ वो हुआ नागेश्वर नाथ के पास में, वहाँ पर सरयू घाटी पे हम लोगों ने स्नान किया। और प्रोग्राम ये था कि हम लोग वहाँ पर सबसे पहले जलाभिषेक करेंगे भगवान शिव जी को, उसके बाद ही हम आगे बढ़ेंगे। तो वहाँ पर बारिश के समय मेरे फ़ोन में पानी चला गया और जिस कारण से मैं फ़ोटोज़ या वीडियोज़ नहीं क्रिएट कर पाई, क्योंकि जो फ़ोन था मेरा वो ख़राब हो गया। ऐसे में जो कुछ फ़ोटोज़ मैंने क्लिक किए हैं वो मैंने अपने हस्बैंड के फ़ोन से किए हैं, वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। एंड वीडियोज़ तो मैं क्रिएट नहीं कर पाई, तो इसलिए मैंने कुछ भी यूट्यूब पर नहीं अपलोड किया था। तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ अपनी कुछ मेमोरी और कुछ ऐसी मन्नतें जो कि मैंने वहाँ, आप ये कह सको कि मैंने वहाँ पर जाकर ये इच्छा की थी, मन्नत भी नहीं की थी, इच्छा की थी बस। एंड वो भगवान ने सुनी। और वो कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि ये चीज़ें बहुत बड़ी भी हैं, बहुत कॉमन भी हैं। और क्या होता है ना कि जब किसी काम की पूर्ति हो जाती है, किसी काम को पूरा कर लिया जाता है, तो सोचा जाता है कि वो काम बहुत आसान था, मैंने ऐसे से ऐसे किया, ऐसे से ऐसे किया, काम हो गया। लेकिन जब तक वो काम पूरा नहीं होता वो काम मुश्किल ही होता है। तो ऐसे में जब तक ईश्वर हाथ ना दे आप पर, आपके सर पर हाथ ना रखे, संयोग ना जुटाएं, आपकी बहुत सारी परिस्थितियों का सामना करते चले जाएँगे और वो आपको लगेगा कि नहीं, कुछ किस्मत साथ नहीं दे रहा तो वो काम पूरा नहीं हो पाता है। लेकिन ये जो कुछ मन्नतें हैं मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, ये ऐसी मन्नतें हैं कि संयोग से ये चीज़ें मैंने मन में रखी, सभी चीज़ें पूरी भी हुई हैं और कुछ ऐसी चीज़ें मैंने पूरी होते देखी हैं जो कि एक चमत्कार की तरह है। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का वीडियो। तो जैसा कि मैंने आपको बता दिया कि आ, हम लोग यहाँ से मतलब आ, जब Ayodhya जाएँगे तो एक से डेढ़ घंटे के रास्ते पर Ayodhya है। तो 2019 में मैंने सोचा कि हम लोग रामनगरी Ayodhya चलते हैं। वो सावन का समय था, उस वक्त मेरे हस्बैंड का ऑफ था, I think three to four days off चल रहा था किसी कारण से। तो मैंने सोचा कि हम लोग रविवार के दिन जाएंगे एंड there after रविवार के दिन हम लोग स्टे करेंगे एंड उसके बाद में हम लोग सोमवार के दिन फिर से जलाभिषेक करेंगे भगवान नागेश्वर नाथ का एंड उसके बाद फिर हम रिटर्न होंगे। एंड सावन की सोमवारी को यूजुअली मेरा फास्टिंग होता है, तो मेरा फास्टिंग होने वाला था। तो मैंने सोचा कि कितना अच्छा होगा कि अगर फास्टिंग मतलब रखे हुए मैं जलाभिषेक कर पाऊँ। तो साथ में हम लोगों के आ, मेरे हस्बैंड के एक फ्रेंड थे जो कि अपने मतलब <clears throat> since वो एक ब्राह्मण है तो उन्होंने अपने वेद की पढ़ाई जो है Ayodhya से ही की थी। तो उन्हें Ayodhya के बारे में, वहाँ के रूट्स के बारे में, किधर कैसे जाना होता है, कहाँ स्टे करना होता है, बहुत अच्छे से नॉलेज था, तो वो भी थे साथ में। तो मैं वहाँ गई थी। मैं आपको बताऊँ कि हाँ, पहली चीज़ जो मेरे मन में थी, मैंने कभी भी ये बात मैं आपके साथ आज इसलिए कह रही हूँ क्योंकि हम लोग कभी-कभी अंधविश्वासी हो जाते हैं। कभी भी आपको कोई चीज़ चाहिए होती है तो भगवान से और अच्छी नीयत से अगर आपको चाहिए होती है, ऐसा नहीं कि आपने कुछ चाहा और वो दूसरे की बुराई के लिए हो। अगर आप अच्छी नीयत से किसी चीज़ की कामना करते हैं तो वो आप एक मन से प्रार्थना कर देते हैं, वो ईश्वर सुन लेते हैं, उसके लिए कोई मन्नत मांगने की ज़रूरत नहीं होती। तो आ, मैं आपको बताऊं ऐसे कुछ इंसिडेंट। जब मैं वहाँ गई थी तो ऐसे ही आ, सुबह का समय था, नागेश्वर नाथ मंदिर में मैंने आ, पहले जलाभिषेक किया। हम लोगों ने उस दिन पूरा घूमा, यहाँ तक कि रामलला की जो जन्मस्थली है वो सबसे इम्पोर्टेंट था, तभी भगवान Ram की जो मूर्ति है वो तंबू में रखी गई थी, तो वहाँ पर भी मैं गई। एंड उसके बाद जो मैंने आपको बताया जैसा अगले सुबह हमें फिर से नागेश्वर नाथ मतलब आना था एंड वहाँ जलाभिषेक करके सरयू नदी में स्नान करने के बाद जलाभिषेक करके मैं रिटर्न हो रही थी। तो ये आ, कुछ वैसा सिस्टम था। तो वो चूँकि सावन का महीना था तो वहाँ चल रही थी सावनी मेला और श्रावणी मेला, और वहाँ पर देवघर से या फिर आसपास के जो शिव जी के जो विख्यात मंदिर हैं, वहाँ से जलाभिषेक करके कई कांवरिये जो है लौट रहे थे, जिस कारण से काफ़ी लंबी कतार थी। तो इतनी लंबी कतार थी, इतनी भीड़ थी वहाँ पर कि पुलिस ने लाठी चार्ज कर दी। एंड पुलिस भीड़ को कंट्रोल करने में मतलब एकदम बिज़ी थी। तो जब मैं वहाँ से निकल रही थी तो वहाँ पर एक मुझे पंडित जी मिले और उन्होंने मुझे कहा कि रक्षा सूत्र बाँध देती बाँध देता हूँ। मैंने कहा, ठीक है, बाँध दीजिए। एंड पुलिस पीछे से सबको भगा रही थी, उसी बीच में उन्होंने मुझे रोक कर कहा, रक्षा सूत्र बाँध देता हूँ। मैंने कहा, ओके, बाँध दीजिए। उसके बाद उन्होंने कहा कि शादीशुदा है? हमने कहा हाँ। तो फिर कहते हैं कि बच्चे हैं? मैंने कहा, नहीं। तो कहते हैं कि अच्छा ठीक है, पुत्र रत्न की प्राप्ति होगी। यूँ ऐसे रक्षा सूत्र बांधते हुए उन्होंने कहा मुझे। तो सिंस हम लोग भी सोच रहे थे अब फैमिली प्लानिंग के बारे में तो मैंने सोचा कि ये तो पंडित जी ने खुद ही कह दिया, पुत्र रत्न की प्राप्ति होगी। मैंने ऐसा कभी सोचा ही नहीं था कि मतलब अचानक से कोई मिलेगा, कह देगा। तो मैंने भी रक्षा सूत्र बनवाते बनवाते कहा कि ठीक है, पुत्र रत्न की प्राप्ति होगी अगर तो यहाँ पर ही मैं मुंडन करवा लूँगी। और इस तरह से मैंने बोल करके रक्षा सूत्र जो है वो बंधवा लिया था। उसके बाद पुलिस काफ़ी धड़ल्ले से हमारी तरफ़ बढ़ी तो फिर मैंने जल्दी से उन्हें जाते जाते कुछ दक्षिणा दिया जो कि ज़्यादा भी नहीं था। मेरे पर्स में मैंने हाथ डाला, जो भी आया मेरे हाथ में मैंने दे दिया। एंड मुझे कभी लगा भी थोड़ा दूर आगे बढ़ने पर कि हाँ पंडित जी ने ज़बरदस्ती रोक करके किया, हो सकता है कि उनका कुछ लेने का मन हो मुझसे। क्योंकि समटाइम्स अब कई ऐसे तीर्थ स्थान हैं जहाँ पर इसे जो पंडित हैं, जो पुजारी हैं, व्यवसाय की तरह लेने लगे हैं। एंड काफ़ी ज़्यादा लूटपाट भी मचती है ऐसे में। फिर भी जो भी था मैंने दक्षिणा दिया और मैं चलते बनी और मैंने सोचा कि ये तो मैं सोच कर नहीं आई थी। एंड उसके बाद ये चीज़ें आगे भी घटित हुई ऐसी, क्योंकि मैंने अपनी चप्पलें उतारी थी, सैंडल थे मेरे, मैंने उतार दी थी। एंड उसके बाद मैं गई थी नागेश्वर नाथ को मतलब जलाभिषेक के लिए। उसके बाद जब मैं आगे बढ़ी तो सबसे पहले मैंने अपनी चप्पलें पहनी। तो भागा जो मैंने वहाँ से मतलब मैं भागी थी, ऐस मैं भागी इसलिए क्यों, क्योंकि भीड़ काफ़ी दौड़ कर आ रही थी। ऐस उधर से पुलिस वाले जो है लाठी चार्ज कर चुके थे पीछे से तो <laughs> मैं भाग कर आई थी तो मेरे पाँव में मतलब कुछ चोटें भी आई थी उस वक्त। हालांकि मैं गिरी नहीं थी बट चोटें थे। तो मैं आकर अपनी सैंडलें पहन रही थी और उसके बाद मैं <clears throat> कह रही थी कि भगवान Ram ने बहुत दौड़ाया है, अब तो मैं यहाँ आऊँगी नहीं। देखिए, एक एक क्षण पहले ही मैंने सोचा कि ये पंडित जी ने मुझे क्या कह दिया, अगर कह दिया तो कोई नहीं, मैं आकर यहाँ पर मुंडन करवा लूँगी। दूसरे ही क्षण में ऐसा सोचती हूँ भगवान, और सोचती नहीं हूँ, बोलती भी हूँ। वहाँ पे पुलिस वाले थे, मेरे हस्बैंड थे और जैसा मैंने बताया उनके दोस्त भी थे वहाँ पर, सभी सुन रहे हैं। मैं मैंने कहा भगवान Ram मुझे बहुत दौड़ा रहे हैं, अब मैं यहाँ नहीं आऊँगी, मैं तभी आऊँगी जब यहाँ पर मंदिर बनेगा।
और जब तक ये अपना घर बना नहीं लेते हैं, मैं यहाँ नहीं आऊँगी। एंड ऐसा बोल करके मैं सैंडल पहन रही थी और पुलिस वालों ने मेरी बात सुनी। एंड <laughs> वो लोग काफ़ी हंसने लगे इस बात को लेके, क्योंकि 2019 का वो समय आप याद कर सकते हो। ये रामलला का मंदिर हालांकि ये कई सालों से केस आ, मतलब लाइमलाइट में है, लेकिन ऐसा मतलब ऐसी सुगबुगाहट नहीं थी कि ये केस फिर से मतलब इतना ज़ोरों पर चलेगा कि कहीं ना कहीं ये डिसीजन आ जाएगा कि वहाँ पर मंदिर का निर्माण होने वाला है। तो आ, मेरे फ्रेंड के आ, मेरे हस्बैंड के जो फ्रेंड थे उन्होंने कहा भाभी आपने क्या बोल दिया, ये तो पॉसिबल ही नहीं लगता है। मैंने कहा अब जो भी है, अब ये तो घर बनवाएंगे तभी आऊँगी। और फिर मैंने उनसे पूछा भी कि क्या हम लोगों ने सब पूरी ayodhya जो है वो घूम ली? तो उन्होंने कहा नहीं, यहाँ पर बहुत सारे मंदिर हैं जहाँ घूमना बाकी रह गया है, आप इसे एक दिन में नहीं घूम सकती हैं। फिर मैंने कहा कि क्या फ़ायदा, जिसके नाम से ये पूरा शहर जाना जाता है उसी के पास मंदिर नहीं है। तो मैं आपको बता रही हूँ, जैसे मैंने आपको कहा, मैंने मन्नत कभी किसी चीज़ के लिए नहीं मांगी थी, बस यूँ मेरे मुंह से निकलता चला गया था ये सारा सारा कुछ। तो मैंने रामलला को जब देखा था, जब उन्हें प्रणाम किया, और फिर जहाँ हम लोग स्टे कर रहे थे वहाँ भी मतलब मंदिर ही था भगवान Ram का। मैंने हाथ जोड़ा तो मैंने यही कहा, मुझे कुछ नहीं चाहिए। आ, <clears throat> ये बात मुझे बोलते हुए भी मतलब <laughs> आंखें मेरी भर आई हैं इस बात को लेकर। मैंने कहा था मुझे कुछ नहीं चाहिए, आप अपने लिए घर बनवा लो, आप अपने लिए मंदिर बनवा लो। ये बहुत मुश्किल समय है ये देखना कि जिसके नाम पे पूरा शहर है उसी के पास घर नहीं है। और कहीं ना कहीं मैं ऐसे पुरुषों को बिल्कुल पसंद नहीं करती हूँ जो कि अपने पत्नी को किसी भी तरह का कष्ट दे या फिर कुछ, मतलब अगर पत्नी सही हो तो। तो इस हिसाब से मैं देखती हूँ तो मुझे Ram जी कहीं ना कहीं थोड़ा सा मुझे लगता है कि उन्होंने सीता जी के साथ अच्छा नहीं किया था। तो ये मेरा पर्सनल व्यू है, मैं इसके ऊपर कोई विवाद नहीं चाहती, लेकिन मुझे ऐसा लगा था कि बाद में जो उन्होंने अग्नि परीक्षा लेने के बाद भी उन्हें आ, एक राजा के तौर पर अपनी जिम्मेदारियों को संभालते हुए वो कहीं ना कहीं अपने पति के जिम्मेदारी से विमुख हो गए थे। तो मैं इस तरह की चीज़ों को पसंद नहीं करती उनके कैरेक्टरिस्टिक्स में। लेकिन आ, मैंने यही सोच के मतलब सोचा कि आपने अपनी वाइफ को बहुत दिन तक जंगल में घुमाया, अब आप जंगल में बैठे हुए हो, लेकिन क्या करूं, अपने लिए घर बनवा लो, हमें मत दो कुछ, आप अपने लिए घर बनवा लो। हालांकि मैं ये नहीं कहना चाहती हूँ कि मैं हूँ, मैंने ऐसे मांगा, लेकिन बहुत सारे भक्त जो है लगे हुए हैं, अपनी अपनी तरह से तपस्या कर रही है, क्योंकि हमें बड़ा दुख होता था हम सभी हिंदुओं को देख करके कि कहीं भगवान Ram तंबू में बैठे हुए हैं, वहाँ पर उनका खुद का घर नहीं है। तो मैंने कुछ मांगा नहीं, मैंने कहा कि अपने लिए घर बनवा लो, और ये बहुत बड़ी चीज़ थी। मैंने तो सभी के सामने कह दिया था, सब लोग हंसने लगे थे इस बात को लेकर के। एंड आज हम लोग वो दिन देख रहे हैं, मुझे इस बात की बहुत खुशी है। ये दोनों ही बातें भगवान Ram ने मेरे मुंह से ऐसी निकाली थी कि दोनों ही बातें कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं क्या सच में सत्य होने जा रही हैं, क्योंकि मैंने अपने बेटे का मुंडन जो है थोड़ा बहुत अपने पारिवारिक दबाव में आकर के सबसे पहले घर पर ही करवाया है, लेकिन वो एक अलग मसला है। मैं आ, मैंने क्या किया कि दर्शिल के कुछ बाल जो है बांध करके रखे हुए हैं, जो कि मैं फिर Ayodhya विज़िट करके सरयू नदी में विसर्जित करने वाली हूँ और पूजा पाठ करूँगी। वो मैंने आ, कुछ पारिवारिक चीज़ों को ध्यान में रखते हुए डिसीज़न लिया था। एंड ये जो बात है जो मैंने कही थी कि अब तो मंदिर बनेगा तभी मैं आऊँगी, एंड उसके बाद मैंने ये भी कहा था उससे पहले कि आ, मैं मुंडन जो है यहीं करवाने वाली हूँ। तो दोनों ही चीज़ें जो हैं कहीं ना कहीं सच हो रही हैं, क्योंकि अब मंदिर बन गया है तो जब भी मैं जाऊँगी तो रामलला के मंदिर बनने के बाद ही जा रही हूँ। तो ये दो मान्यताएँ जो थी, सॉरी जो मन्नतें थी, वो कहीं ना कहीं सच हुई हैं और बहुत बड़ी मन्नत है ये। एक तरह से मन की इच्छा थी जो बहुत ही अंदर से निकली थी, सच हुई है। इसके अलावा एक और बात मैं आपको यहाँ बताना चाहूँगी <laughs> जो सच हुई है, एंड ये बात मैंने किसी को नहीं कही थी। जब मैं कनक भवन में थी तो वहाँ पर मैं बैठी हुई थी। कनक भवन एक बहुत ही अच्छा महल है जिसे भगवान सॉरी माँ कौशल्या ने सीता जी को मुँह दिखाई में दिया था। तो कनक भवन में बैठी थी तो वहाँ पे कुछ स्टॉल्स लगे थे जिसमें पूजा पाठ की सामग्री कुछ चीज़ें मिल रही थी, तो मैंने वहाँ से ख़रीदा था। वहाँ से मैंने एक अस्त्र धातु का बना हुआ कछुआ कच्छप खरीदा था, टर्टल, एंड मैंने दो खरीदा था। एक मैंने अपनी सासू माँ को दिया था, दूसरा मैंने खुद अपने ले लिया था। एंड वो उस कछुए में ये लिखा हुआ था कि वो टर्टल यूँ बीचों बीच खुल जाता था। और ये बात मैं इसलिए शेयर कर रही हूँ कि एक बार मैंने कपिल शर्मा के शो में एक टर्टल से जुड़ी हुई यही बात जो है, कुछ विश कर लिख करके रखना, मैंने अनुष्का शर्मा को देखा था शेयर करते हुए, तो मैं शेयर कर रही हूँ अपना भी ये अनुभव कि उस टर्टल को मैं लेकर के आई, उसमें विश लिखना था आपको रेड कलर की स्याही से एक पर्ची में, और उस टर्टल के अंदर बंद कर देना था। चालीस दिन तक उस टर्टल की पूजा करनी थी, कच्छप महाराज की पूजा करनी थी, और उसके बाद उन्हें नदी, जलाशय या किसी चीज़ में, कुएं में प्रवाहित कर देना था। तो चालीस दिन तक मैंने उसे पूजा स्थली में रखा। मैं रेगुलर बेसिस पे पूजा नहीं कर पाती हूँ, तो मेरे हस्बैंड ही किया करते थे, एंड मैंने विश लिख कर रखा था। तो ये मैंने सासू माँ को भी दिया था, सब कुछ बताया था। मैं अपनी बात बताती हूँ कि मैंने उसमें जो विश डाला था वो ये डाला था, क्योंकि ये बात मेरी फैमिली में किसी को पता नहीं, सबको पता है कि मैंने उसमें संतान प्राप्ति के लिए डाला था, लेकिन वैसा कुछ नहीं है। जैसा मैंने ऑलरेडी कहा आपको कि मैंने कह दिया था कि ठीक है, पंडित जी ने जब मुझे कहा कि पुत्र रत्न की पुत्र रत्न की प्राप्ति होगी, तो मैंने कहा ठीक है तो मुंडन करवा लूँगी यहाँ पर।
तो ऑलरेडी जब संतान के लिए मैंने बोल रखा था, और दूसरी बात मन्नतें मांगना which means कि घूस देना भगवान को, वैसा मैं सोचती हूँ। तो मैंने उसमें एक विश डाली थी। उस वक्त मेरा भाई स्ट्रगल कर रहा था अपने जॉब के लिए, और स्ट्रगल आप ये कह सकते हो ग्रेजुएशन कर रहा था और साथ ही साथ जनरल कंपटीशन की तैयारी कर रहा था, स्पेशली वो बैंकिंग सेक्टर में जाना चाहता था। तो वो उस वक्त एलिजिबल भी नहीं था, योग्य भी नहीं था कि वो एग्ज़ाम दे सके। <clears throat> उसका ग्रेजुएशन पूरा होता तभी वो एग्ज़ाम पे बैठता। मैंने पहले ही उसमें एक विश लिख के डाली थी अपने भाई के लिए कि हाँ, मेरे भाई को उसके मन चाहे सेक्टर में या गवर्नमेंट सेक्टर में जॉब के लिए। एंड <clears throat> चालीस दिन उपरांत उनका प्रवाहित, उन्हें कर दिया गया, प्रवाहित कर दिया गया। <clears throat> आज मेरा भाई ये दूसरा साल उसका चल रहा है, वो बैंक में है एंड वो सेंट्रल गवर्नमेंट में जॉब कर रहा है। एंड ये तीसरी इच्छा थी जो मेरी पूरी हुई। ये मैंने किसी को शेयर नहीं करी थी ये बात, क्योंकि उसमें लिखा था साफ तौर पे जो भी आप मनोकामना रखें, आप जब तक वो पूरी ना हो आप किसी के साथ शेयर ना करें। तो ये इच्छा मैंने लिखी थी और ये बात मैंने मम्मी को भी नहीं बताई है, जबकि मैं अक्सर बात करती हूँ मम्मी से, लेकिन कभी मतलब इस बात का मैंने ध्यान नहीं दिया था इतना कुछ। और अभी अचानक से मुझे याद आ रहा है कि ये तो मैंने टटल में डाली थी इच्छा। तो ऐसा नहीं है, भाई की अपनी मेहनत है, सभी की मनोकामनाएं हैं, आशीर्वाद है, और कहीं ना कहीं स्टूडेंट की अपनी मेहनत होती है, लगन होती है, शिद्दत होती है, जिससे वो कुछ क्वालिफाई करते हैं। लेकिन ये चूँकि रामनगरी ayodhya से जुड़े हुए ये सीक्वेंस है, मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। एंड uh, ये सारी चीज़ें जो हैं मैं आपको बताऊं कि इसलिए मैं शेयर कर रही हूँ क्योंकि रामनगरी ayodhya आजकल काफ़ी लाम लाइट लाइम लाइट में है एंड uh, लोग जाना चाह रहे हैं वहाँ पे। तो मैं आपको बता दूँ, रामलला की कृपा ऐसी है कि कहीं ना कहीं वो आपकी मन में सोची हुई इच्छा पूरी करते हैं, मुझे तो ऐसा ही लगता है। तो 22 जनवरी को नहीं, बाद में ही सही, लेकिन आप ज़रूर जाएं वहाँ पर। और ये कुछ ऐसी इच्छाएं थी जो, ये कुछ ऐसे इंसिडेंट्स हुए थे मेरे साथ में जो पूरे <laughs> हुए और अनोखे अनोखे इंसिडेंट्स थे, जैसे you know संतान प्राप्ति। हालांकि हम लोग बहुत पहले से, ऐसा नहीं था कि काफ़ी समय से हम लोग प्रयास में थे, लेकिन फिर भी पुत्र की इच्छा जो है उन्होंने खुद कही और खुद पूरी भी करी, माध्यम बनाया किसी को। एंड ये जो रामलला की मंदिर वाली बात है, ये भी काफ़ी ऐसी बात थी, कहीं ना कहीं एक दूसरे से इंटरकनेक्ट था। आप बनाओगे नहीं तो मैं आऊँगी नहीं, एंड there after मैंने कह भी दिया कि मैं मुंडन करवाने आऊँगी। ये सारी चीज़ें कैसे पूरी हो सकती थी, बिना उनकी कृपा के पूरी नहीं हो सकती थी। ये वीडियो काफ़ी लंबा जा रहा है थी, इसलिए आ, मैं यहीं पर एंड करती हूँ। बस हाँ, ये कहना चाहूँगी कि हाँ, भगवान Ram के यहाँ ज़रूर आप लोग जाएँ, दर्शन करें, उनकी कृपा प्राप्त करें। एंड uh, सोची हुई चीज़ भी अगर वो पूरी कर सकते हैं तो वो बहुत कुछ कर सकते हैं आपके लिए। तो इसी के साथ मैं इस वीडियो को एंड करती हूँ एंड आप सभी को Rammandir बनने की बहुत बहुत शुभकामनाएं।